हेलो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल कंसेप्चुल कैपसूल में और आज यह जो लेक्चर है यह हमारा लेक्चर है लॉंग वॉल शॉट वॉल मैथड के उपर और इसके एक एक्जेम्पल है जो हम यहां से उठाएंगे लॉंग वॉल शॉट वॉल मैथड को समझने के लिए आप एक असान एक्जेम्पल भी ले सकते हैं इससे असान लेकिन फिलाल अब यह जो कोशन है इसके अंदर एक रूम के साथ एक ओवरंडा दिया हुआ है तो हम इसको लेकर कोशन को सौल करेंगे ठीक है तो फिलाल यह की बुक है यह एक पाध्या की सेवल इंजिनरिंग और कोस्टिंग इंक्लूटिंग क्वांटिटी सर्वे टेंडरिंग और वैल्यूएशन यह बुक मार्केट में इसली आपको मिल जाएगी और यह पेज नमबर जो है इस बुक इसकोशन का पेज नमबर है 107 तो मैं कोशन को जड़ा पढ़ लेते हैं कोशन हमारा है क्या तो कोशन हमारा है परपियर एस्टिमेट फॉर्ट फॉर्विंग आइटम्स और वर्क फ्रॉम प्लान और सेक्शन ओफ एन ओफ एन वन रूम बिल्डिंग एस शोन इन फिगर 2.30 आल्सों प्रेपियर दा एप्स्ट्राइक आपको सबसे वाले तो प्रिपेर करना है एस्टिमेट फॉर्ड फॉर्विंग आइटम्स कुछ आइटम्स को आपको एस्टिमेट करके देना है कि कितनी कुएंटिटी किस-किस आइटम की यहां पर लगेगी आपको प्लान और सेक्शन जो है इसकी वो दी हुई है एक रू निकालते हो कि उस कौन्टिटी की किनी कौस्ट होगी रेट्स हमें पता होते हैं रेट्स के सथ कौंटिटी को मल्टिप्लाई कर देते हैं फिलाल इसमें पूछा क्या-क्या है सबसे पहले बोल Cross कि नेक्स कूईशिशन इन फाउंडेशन सबसे वेले अर्थवा की नेक्स दुबारा से जब आप मिट्टी को फिल करोगे प्लिंथ, दुबारा फिलिंग होगी जो, वो कितनी होगी मिट्टी की, सीमट कॉंक्रेट 1-5-10 in the foundation, सीमट कॉंक्रेट जो है, फांडेशन में कितना डलेगा, ठीक है, उसके बाद, फर्स क्लास ब्रिक वोर्क इन सीमट मोटार 1-6 for the foundation and the plinth, तो उसके बाद, जब आपने foundation, सीमट कॉंक्रेट फांडेशन बैट दाल दिया, उसके उपर आपकी फर्स क्लास ब्रिक वोर्क से foundation और प्लिंथ बनेगा, तो वो आपको निकाल कर देना है, कितना ब्रिक वोर्क उसमें होगा, सीमट मोटार में, 40 mm देक डिप इसी आता, डैम प्रूफ कोर्स, वो उसने 40 mm दिया हुआ है, तो वो कितना डलेगा, उसकी क्वांटिटी आपको बतानी है, मीटर स्क्यर के हिसाब से, एंड फर्स क्लास ब्रिक वोर्क इन सूपर स्ट्रक्चर, उसके बाद दिवार बनेगी उपर, दिवार में कितने हमारी क्वांटिटी यूज होने वाली और RCC वर्क, वे सारी चीज़ें हमें निकाल दी है, फिलाल मैं अभी आपको सबसे पहले तो बता देता हूं कि इसके अंदर आपको क्या क्या दिखे गया, यह हमारा प्लान है, ठीक है, प्लान यानि हमें उपर से, टॉप व्यू देख रह है, और यहां पर हमारी ये विंडो है, ये हमारी विंडो का साइन आपको नजर आ रहा है, इस इस साइन फॉर दा विंडो, ये हमारी दोर है, ठीक है, एक ही दोर दी होई है इस कमरे में, कमरे की डाइमेंचन है, 4.5 इंटू, 5.2, तो 4.5 होरिजन्टल होगी और 5.2 जो ये आपको ध्यान रखना है, तो इस में हमारी दो शौ्ट वॉल्स है और दो लॉंग वॉल्स है, ठीक है, लॉंग वाल होगी जिसकी लेंध जो है, जिसकी लेंध जो है वो चोटी है, यहां से आपको समझ रहा है, मैंटर कैसे यूज़ होगा, बढों बस्थ के बाद अग प्रवर्ढट शुलब प्रवक्ρο अद्ट ट्वेंजर रही है जिसको से वरंड़ा लिखा हुआ वरंड़ा जो है 2 टू मिटर वाइड है इस के बीच में आपको pillar नज़र आ रहे हैं ठीक है पिलर यानि column type हमारे नज़र आ रहे हैं और पिलर की डाइमेंशन इसके थर्टी इंटू थर्टी इंटू थर्टी यानि यह स्केर है चोटे से स्केर आपको जो नज़र आ रहे हैं स्केर है 30 इंटू 30 का यह हमारा pillar 30 cm इंटू 30 cm का यह pillar है यह तीन pillar है ठीक है उसके बाद यहां पर आपको सीड़िया नज़र आ रहे हैं सीड़ियों में जो राइजर राइज है राइज पॉर्शन 15 का है और ट्रेड जो है वो 30 है तो यह आप जानते हो राइज और ट्रेड के बारे मे ठीक है ट्रेड आगया जो आपको उपर से दिख रहा है अभी जो दिख रहा है जिस इस ट्रेड जिसके उपर आप पाउं रखते हो और राइजर होता है जो सीड़ी को राइज करता है ठीक है तो दो ही पॉर्शन होते है इसके अंदर राइज उसने 15 का दिया ट्रेड उसन और क्या क्या दिया हुआ है उसको देखते हैं फिलाल एक तो हमें प्लान चाहिए होता है एक हमें चाहिए होता है उसका सेक्शन तो सेक्शन जो है उन्होंने यहां पर दो सेक्शन यहां पर ड्रॉ करके उसने दी हुई है पहले तो उसने क्या किया हुआ है इसी प्लान को इस से काटाए यहह और यह खिड़की को आदे से काटा हुआ है उसके बाद यह पोर्षन उसने काटा हुआ और यह सारा पौरशन यहाँ पर आपको शन को कि तो से फिलाल यहां से काटता हुआ ओ जब मैं इस साइड से देखूंगा तो इस साइड से जब मैं देखूंगा मतलब अकर मैं यहां पर खड़े होकर building को देखता हूं तो मुझे क्या दिखेगा मुझे ये चीज तो पूरी दिखेगी ठीक है अब इस line के जो इस side वाला portion है ये cut जाएगा ये चीज आपको नहीं दिखेगी हमें देखना है इसके उस side वाला portion line के जो उस side वाला portion है सिर्फ वो ही दिखेगा जो इस side वाला portion है वो नहीं दिखेगा यानि ये वाला portion जो है ये cut जाएगा ये portion नहीं दिखेगा हमें तो आप इसको दियान से देखो बुक में अब ये खिड़की को काटा हुआ है आपको ये खिड़की का ये top view है आपको अगर सामने खड़े हो कर देखते हो बिल्डिंगों तो आपको इस तरह से देखेगी ये portion इसने काटा हुआ आदी दिवार आपको कटी हुई नजर आ रही है ये line के इस side वाला portion आपको नजर आ रहा ये जो line है इसके इस side वाला portion तो आदी खिड़की भी काट रहा तो खिड़की आपको यहां पर नजर आ रही है उसके बाद दिवार क्योंकि मैसनरी वर्क है खिड़की जो है वो दिवार के बीच में ही आएगी 30 cm की दिवार है वो आपको उसकी height जो है वो नजर आ रही है elevation basically किसके लिए होती है elevation में आपको height नजर आती है यह तीसरी dimension है दो dimensions तो आपको यहीं पर नजर आगे न एक तो आपको length और bit तो नजर आ रही है लेकिन height जो है वो आपको तीसरी dimension जो है वो section में आपको नजर आएगी तो यह ABCD वाला part है और इसमें क्या था यह line अगर आप देखते हो यह line यहां से जा रही है तो यह खिड़की जो है यह इसके उस side मैंने का सिरफ उस side वाली portion दिखेंगे इस side वाला नहीं दिखेंगे उस side आपको सामने देख रही है यहाँ पर देखो आपको आदी खिड़की नजर आ रही है क्योंकि आदी लाइन तक यह कटी हो यह दो आदी नजर आ रही है ठीक है उसके बाद इसकी height जो है वो बाकी सारी चीज़ें जो आपको जो पॉर्शे ने सब दिया हुआ है और उसने ground के नीचे से start करेगा अब यह जो दिवार है दिवार के नीचे जो foundation है वो 90 cm की डाली हुई है यह दिवार के लिए ठीक है 90 cm, 90 cm का इसने foundation बैड डाला हुआ उसके ओपर first footing जो है वो 60 cm की है उसके बाद second footing जो है वो 50 cm की है और उसके बाद plinth जो है वो 40 cm का यह GL का मतलब होगा जो ground level के उपर होता है उसको प्लेंथ कहाते है तो यह पूरा portion जो है जो 40 cm इसकी विड़ती हुई है प्लेंथ की और यहां से यहां तक इसकी ground तक जो height है वो दे दी हुए 30 प्लस 45 की हुआ हुआ 30 जो है ground से नीचे है 45 उपर है तो प्लस करके देखो कितना आता है वो सारा हमारा तो यह हमारी elevation है इसका बड़ा important role है इन दोनों का बहुत important role है जब आप question को solve करोगे क्योंकि दो dimension यहां से नजर आएंगी तीसरी dimension height जो है हमें किसी भी quantity की वो हमें इधर से नजर आएगी लेकिन फिलाल इसके अंदर खाली दिवारे नहीं है इसके अंदर हमारे pillars भी है तो जब हम pillar वाले portion को cover कर रहे है तो pillar की अपनी एक foundation है pillar की कुन सी foundation है pillar की foundation इसने यहां पर दी हुई है लिखा हुआ pillar foundation pillar foundation pillar के नीचे सबसे पहले क्या डलेगा फाउंडेशन बैड़े डलेगा उसके बाद सिर्फ एक ही footing डलेगी ठीक है और एक footing डलने के बाद उसके उपर प्लिंथ डलेगा तो प्लिंथ जो है अगें प्लिंथ जो है 30 प्लस 45 यह इसकी height है ठीक है और दिवार की height जो है वो 30 है तो यह हमें दिया हुआ है प्लिंथ के लिए उसके बाद एक और एक और section दी हुए है किसी तरह की foundation दी हुए है यह foundation उसने दी हुए ड्वाफ वाल के लिए ड्वाफ वाल्स वह वाल्स होती है जो आपकी slab को स्पोर्ट नहीं करती उससे चोटी ही होती है ठीक है कि सलैब तक नहीं पहुंचती है वाल्स तो यह वाल इन्होंने बेसिकली पिलर्स के बीच में दी हुए तो एक तो यहां पर आएगी यह दिवाफ वाल और एक ड्वाफ वाल यहां पर आएगी और यहां पर जो डिवाफ वाल्स आएंगी उनका जो foundation है वह उसने यहां पर हुए है मतलब उसके नीचे जो foundation पड़ेगी और इसकी thickness जो है 30 cm ही है तो यह था अब यह यह वाला section तो मैंने आपको समझा दिए कि यह section तो यहां से काटी हुए है तो यह वाली section कहां से काटी हुए है यह section इसने काटी हुए है अगर आप देखो यहां से एक आपको यहां नजर आ रहा है यह यहां से आपको एक्स नजर आ रहा है तो अगर इस line को आप join कर लेते हो तो यहां से आपका यह portion जो है वो काट दिया हुए उसने यह नगे यहां पर घड़े होके अगर मैं इस side को देखता हूं तो मुझे क्या नजर आने वाला है मुझे बिल्दिंग इस तरह से नज़र आएगी यानि ये चीज जो है सबसे पहले यहां पे जो डॉफ वाल ये वाला पॉर्शन आ गया ठीक है उसके बाद उसके बीचे ये कमरे की कमरे का पॉर्शन नज़र आएगा ये और कमरा जब आपने काटा तो सामने से आपको ये दो खिड़किया नज़र आ रही है इसको बड़े द्यान से समझो और एक दिवार ये वाली आपकी दिवारें कौन कौन सी है कि कमरा नज़र आ रहा एक दिवार आपको ये नज़र आ रही है तो इस दिवार की फाउंडेशन ये है और इस दिवार की फाउंडेशन ये है तो ये दोनों आप section है और इस section को इसने a b c d का नाम दिया हुआ है ठेक है तो यह था हमारा पूरा idea about plan and the section जो आपको question के अंदर दिया होता है इसको बड़े ध्यान से आपने समय नहीं क्योंकि इसको इसको बिना समझें question को नहीं निकाल सकते एक और चीज़ यहां पर रहागी हुई है और वह थी डोर्स और विंडोस की बात कर रहा हूं और शेल्व यह जो आपको हलका सा पाट नजर आ रहा है जो आदा दिवार से काटा हुआ इसको शेल्व कहते हैं यह विंडोस है ठीक है छे विंडोस आपको 210 cm डिवाइड कर दो 100 के साथ तो यह बनेगा 1.11 1.1 मीटर की हमारी डोर की लेंथ है यहां से लेके यहां तक इसकी लंबाइं जो है वंट-वन जिरो है और हाइट यहां से नजर नहीं आरे हाइट आपको डॉर की नजर आएगी हाइट यहां से लेके यहां तक जो हाइट ह वो इसकी दी हुई है 2.10 अब आप कहोगे इसमें दो ही dimension दी है तीसरी दी नहीं है तीसरी तो उतनी ही होगी जितनी दिवार की है दिवार की thickness होती है 30 तो उतने ही हम door की भी consider करकर चलते हैं हमें सिर्फ उसकी length और height चाहिए होती है तो length और height दोनों उसने दी हुई है ठीक है कि उसकी लंबाई कितनी होगी और उसकी height कितनी होगी और दोनों चीज़ें उसने यहां पर हमें दी हुई है window में भी same हमें वही दिया हुए 90 यानि 0.9 into 150 तो window यहां से यहां तक जो है वो 0.9 की है और इसकी height जो है शेल्फ हमारे अगे उतना ही है जितनी dimension window की है तो shelf की भी जो length है वो 0.9 है और depth जो है वो 1.5 0.9 meter into 1.5 meter यह हमारा बंद्रा यह सारी चीज़ें यहां पर है जो important important part है वो मैंने आपको समझा दिया ठीक है बाकि जो question होगा जब question को question में मैं आपको जैसे question करते हैं हम बताते हैं आगे इसमें और क्या क्या है ठीक है दोस्तों तो बाकी का जो है part मैं आपको next lecture में बसाता हूँ फिलाल अपी इसको आप अच्छे से समझे thank you very much